आज के वीडियो का मुद्दा होने वाला है AsyncIO. किस तरह से हम लोग एसिंक्रोनस टास्क करवा सकते हैं Python से और कैसे ये हमारा बहुत सारा टाइम बचाने वाला है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So AsyncIO को समझने के लिए हम लोग को ये समझना होगा कि AsyncIO ना ही मल्टी थ्रेडिंग है ना ही मल्टी प्रोसेसिंग है, ये बस एक तरीका है जिससे कि आप लोग कंकरेंटली अपने कोड को चला सकते हैं। एक टिपिकल एग्जीक्यूशन फ्लो क्या होता है Python प्रोग्राम में आपके? अगर मान लो आपके पास एक Python प्रोग्राम है, मान लो मेरे पास एक फंक्शन वन है जिसको मैं चला रहा हूँ और इसके बाद मेरे पास फंक्शन टू है जिसको मैं चला रहा हूँ और फंक्शन थ्री है जिसको मैं चला रहा हूँ। अब होगा क्या कि जब फंक्शन वन कंप्लीट हो जाएगा तभी फंक्शन टू चलेगा, तभी फंक्शन थ्री चलेगा, ये दुनिया जानती है। तो मैं यहाँ पर अगर आपको इंपोर्ट टाइम करके और इसके बाद डेफ फंक्शन वन करके और ऐसे करके जो है टाइम डॉट स्लीप मान लो मैं थ्री सेकेंड करूँ और फिर इसके बाद मैं प्रिंट फंक वन करूँ और फिर इसके बाद इसी का फंक टू और थ्री बनाऊँ, तो यार वो टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग जानते हो कि ये करने से सिंपली पहले फंक्शन वन एग्जीक्यूट होगा, फिर फंक्शन टू एग्जीक्यूट होगा, फिर फंक्शन थ्री एग्जीक्यूट होगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, सबसे पहले तीन सेकंड सो के फंक वन लिख कर आएगा, फिर तीन सेकंड सो के फंक टू लिख कर आएगा, फिर तीन सेकंड सो के, यानी कि टाइम डॉट स्लीप यूज़ करते हैं तो उसको मैं सो के बोल रहा हूँ, फंक्शन थ्री आएगा। ठीक है, तो ये एक टिपिकल एग्जीक्यूशन फ्लो होता है जो हम सब जानते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आप लोग चाहते हो कि नेटवर्क से कोई डेटा लेकर आया जाए, यानी कि मान लो कि आप एक इमेज डाउनलोड करना चाहते हो। अब जितनी देर में इमेज वन डाउनलोड हो रहा है, क्या उत-, उसी टाइम में हम इमेज टू के डाउनलोड को नहीं लगा सकते? टेक्निकली सोचा जाए तो लगा सकते हैं, लेकिन Python की इस कमी के कारण आप ऐसा नहीं कर पाते हैं। तो एसिंक प्रोग्रामिंग इसी के लिए इस्तेमाल होती है, इसी तरह की यूज़ केसेस के लिए मैं कहूँगा इस्तेमाल की जाती है। अगर मैं किसी भी एक फंक्शन को एसिंक्रोनस फंक्शन बना दूँ तो क्या होगा कि ये अपने आप में एक एसिंक फंक्शन बन जाएगा और अब मैं इसको अवेट कर सकता हूँ। अब देखो मैं इसको जैसे ही रन करूँगा यहाँ पर तो आप लोग देखो ये मुझे एरर दे रहा है, ये कह रहा है कि भाई तुमने इसको कभी अवेट नहीं किया। तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसको एक आ, आ, मैं कह सकता हूँ एसिंक डेफ मेन, एक मेन फंक्शन बना सकता हूँ और इसके अंदर इन तीनों को मैं अवेट कर सकता हूँ, तो ये एक एक करके रन होंगे। लेकिन इससे बदला क्या? इससे कुछ नहीं बदला। मेन के अंदर पहले भी ये तीनों एक एक करके चल रहे थे, अभी भी ये एक एक करके ही चलेंगे। तो अवेट का मतलब होता है कि किसी भी एसिंक फंक्शन के फिनिश होने का इंतज़ार कर लो, फिर अगला फंक्शन चलाओ, फिर उसके बाद अगला फंक्शन चलाओ। अब कैसे मैं इन दोनों को, इन तीनों को कंकरेंटली चला सकता हूँ, ये भी देखेंगे हम लोग आज। तो इसको चलाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम कह सकते हैं AsyncIO डॉट रन और इसके बाद मेन एज अ फंक्शन। ठीक है, तो मैंने शायद AsyncIO को इम्पोर्ट नहीं किया है, कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं। ठीक है, तो आप लोग अब देखो AsyncIO को मैंने इंपोर्ट भी कर लिया, A S Y N C I O. ठीक है, और इसको रन करूँगा तो अब मेन फंक्शन जो है चल जाएगा। अब आप लोग कहोगे यार बदला तो कुछ भी नहीं, अगर हम बदलना चाहते हैं चीज़ों को तो कैसे बदले? हम बदलेंगे टास्क बनाकर। हम कहेंगे AsyncIO dot create task. अब ये क्रिएट टास्क क्या करता है? क्रिएट टास्क एक टास्क बना देता है जो कि एग्जीक्यूट होगा जब भी, मैं आपको दिखाता हूँ, फंक्शन वन जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब मैंने task is equal to AsyncIO dot create task यहाँ पर टास्क एक बना दिया, और ये जो टास्क है ये अब तब रन होगा जब जब टाइम मिलेगा। अब इस बात का क्या मतलब वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर ये जो टाइम डॉट स्लीप्स मैंने लगा रखे हैं ना थ्री थ्री के, मैं इनको अवेट करके AsyncIO डॉट स्लीप लगाता हूँ और सिर्फ एक एक सेकंड की स्लीप लगाता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक सेकंड का स्लीप लगाऊंगा और यहाँ पर लेकिन मैं मान लो चार सेकंड का स्लीप लगाऊंगा। तो अभी मैं अगर आप लोग को दिखाऊं इसको रन करके, तो जो हमारा फंक्शन वन है वो शेड्यूल्ड है, फंक्शन टू हमारा चला। जब फंक्शन टू चल रहा था तब फंक्शन वन के चलने का टाइम मिल गया, तो इसलिए फंक्शन वन चल गया। तो ये करने से क्या होता है कि जब भी उसको टाइम मिलेगा वो चल जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पर हमको एक अच्छा ऑर्गेनाइजेशन नहीं मिलता है चीज़ों का, इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं गैदर सिंटेक्स का। अब ये गैदर सिंटेक्स क्या है मैं आप लोग को बताता हूँ। अगर मैं कुछ इस तरह का काम करूँ, मैं कहूँ यार कि मैं अवेट करना चाहता हूँ AsyncIO डॉट गैदर, और मैं ये तीन फंक्शंस जो कि मेरे function one, function two, function three हैं, मैं ज़रा आप लोग को यहाँ पर ऐसे दिखाता हूँ करके, यहाँ पर मैं करूँगा फंक्शन वन या फंक्शन टू या फंक्शन थ्री। तो ये करने से क्या होगा, ये तीनों के तीनों एक साथ मेरे एग्जीक्यूट हो जाएंगे। और अगर मैं इसको प्रिंट भी करूँ ना एल को, तो इनकी जो वैल्यूज़ हैं वो जब तीनों रन हो जाएंगे तब मुझे मिल जाएंगी। तो आप लोग देखो यहाँ पर आ, ये तीनों फंक्शंस जो है वो चल रहे हैं और यहाँ पर ये कुछ रिटर्न नहीं कर रहे हैं, इसलिए मुझे नन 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 देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो अगर मैं आप लोग को यहाँ पर कुछ रिटर्न करके दिखाऊँ, मान लो मैं रिटर्न हैरी करता हूँ, मान लो फंक्शन वन जो है वो हैरी रिटर्न करता है, तो आप लोग देखो यहाँ पर ये तीनों चलेंगे। पहले फंक्शन वन चला, फिर फंक्शन टू चला। इनफैक्ट ये तीनों पैरेलली चल रहे हैं, बस ये कि फंक्शन थ्री थोड़ा ज़्यादा टाइम ले रहा है क्योंकि ये चार सेकंड की स्लीप ले रहा है। और उसके बाद जो है यहाँ पर हैरी, नन और नन यहाँ पर आ गया। अब आप लोग कहोगे यार ये बड़े बोरिंग से फंक्शंस हैं, फंक्शन वन, फंक्शन टू और फंक्शन थ्री, कुछ करके दिखाओ ना। तो अगर मैं कुछ करके दिखाऊँ आप लोगों को, तो मैं कहूँगा request Python download a file, ठीक है। तो एक फ़ाइल को कैसे डाउनलोड किया जा सकता है रिक्वेस्ट की, रिक्वेस्ट मॉड्यूल की सहायता से, तो ये उसका कोड है। तो मैं एक काम करता हूँ, इस कोड को ट्राई आउट करता हूँ और मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ये क्या कर रहा है, Instagram के फैब आइकन को डाउनलोड कर रहा है बेसिकली, कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी चीज़ नहीं कर रहा है, ठीक है। तो मैं अगर इसको थोड़ा स्पेस दे दूँ ऐसे करके, तो आप देखो ये क्या कर रहा है कि ये यूआरएल है, ये रिक्वेस्ट डॉट गेट ये कर रहा है, फिर ओपन करके इसको राइट कर दे रहा है जो रिस्पॉन्स कंटेंट है, और ये Instagram डॉट I C O के नाम से इसको जो है चला दे रहा है, ठीक है। और मैं यहाँ से ये स्लीप हटा देता हूँ अभी, और ये प्रिंट करता हूँ फंक्शन वन, और उसी के साथ साथ ना मैं इसे कॉपी करके यहाँ पे भी डाल देता हूँ ये स्लीप की जगह पर, और इसको यहाँ पे भी डाल देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं Instagram 2 और यहाँ पर Instagram 3 के नाम से इसको जो है सेव करूँगा। अब देखना जैसे ही मैं इसको चलाऊँगा ना, इसको जैसे ही मैं चलाऊँगा तब आप लोग देखना कि यहाँ पर देखो तीनों के तीनों आइकन्स एक साथ डाउनलोड हो गए। देखा आप लोगों ने, यानी कि पैरेलली डाउनलोड हो गए। अगर मैं ये ऐसे ना करके इसको ऐसे चलाता, अगर मैं इसको ऐसे चलाता, मान लो मैं ये नहीं करता और मैं इसको कुछ ऐसे करता, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करता। हाँ ठीक है, ऐसे करता, और मैं इसको अगर मान लो कुछ इस तरह से चलाता, ऐसे चलाता कि एक एक करके चल रहे हैं, ठीक है। और इनको डेफिनेटली मैं अवेट भी करूँगा क्योंकि ये एसिंक फंक्शंस है। मतलब बेसिकली मैं ये कह रहा हूँ कि यार इनको एक एक करके चलाओ, और मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। आपने देखा था ना कि कितनी जल्दी Instagram, Instagram 1 और Instagram 2 डाउनलोड हुए थे। अब देखना आप लोग क्या होगा। तो देखो ये तीनों एक साथ डाउनलोड हुए, बट ये एक एक करके डाउनलोड हुए अभी, ठीक है। आप देख रहे हो। अब मैं काम करता हूँ यार, ये Instagram dot I C O ना मेरे हिसाब से बहुत छोटा सा इमेज है, तो ना इतना पता नहीं चल रहा है। हम क्या करेंगे ना, कुछ बढ़िया तगड़ी इमेजेस लेंगे जिनमें ना थोड़ा टाइम लगे डाउनलोड होने में भी। नहीं ये भी नहीं, इमेजेस फोर के लिख देता हूँ ताकि यार इसको भी झटका लगे थोड़ा सा, ठीक है। अब देखो ये थोड़ी बड़ी इमेज है, नहीं यार ये फोर के इमेज नहीं है, लेकिन ये है क्या फोर के इमेज, पता नहीं फोर के है कि नहीं, लेकिन Instagram dot I C O से तो बड़ी है यार, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ कि इस यू आर एल को ये बना देता हूँ और यहाँ पर इसको जे पी जी के तौर पे ही सेव करूँगा। और अभी मैं रन करूँ अगर, तो आप लोग देखो कि ये एक एक करके डाउनलोड होगा। देखो फंक वन डाउनलोड हुआ, थोड़ा टाइम लगा, फिर टू और थ्री हो गया। लेकिन अगर इसी को मैं ये कर दूँ, कुछ इस तरह से कर दूँ, तो आप लोग देखना तीनों पैरेलली एकदम पटाख से डाउनलोड हो जाएंगे। देखना आप लोग, ये तीनों, तीनों का जो है डाउनलोड ये शेड्यूल हो गया और ये एकदम डाउनलोड हो गए तीनों के तीनों। तो मैं काम करता हूँ ज़रा दो और इमेजेस लेके आता हूँ ताकि फील मिले आप लोगों को, पता चले कि भाई कुछ चल रहा है। तो मैं एक काम करता हूँ, इमेजेस फोर के विकी लिख देता हूँ, क्योंकि विकीपीडिया से काफ़ी मिल जाती हैं इमेजेस अच्छी अच्छी। तो अगर मैं ये इमेज का एड्रेस कॉपी करूँ और इसके बाद इसको पेस्ट करूँ यहाँ पर, क्योंकि Instagram dot I C O जो है ना वो बहुत छोटी सी इमेज है। और ये देखते हैं, ये इमेज मुझे काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रही है, ज़्यादा बड़ी इमेज है नहीं है, बट एक काम करते हैं कि open image in new tab, ये इसका यू आर एल आ गया, और ये जो Instagram डॉट आई को है उसको रिप्लेस करते हैं और इसको रन करेंगे तो आप देखना ये एक एक करके चलेंगे, नहीं एक एक करके नहीं, सॉरी हमने गैदर लगा रखा है, तीनों एक साथ पटाख से चलेंगे। देखो वन और टू एक साथ चले और फिर इसके बाद थ्री चल गया, ठीक है। लेकिन अगर मैं ये करूँ, इनको अवेट करूँ, तब आप लोग देखना मैं यहाँ पर ना रिटर्न कर देता हूँ, तब नीचे का चलेगा ही नहीं कुछ, ठीक है। मान लो मैं रिटर्न थ्री कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इसको चलाऊँ तो आप लोग देखना यहाँ पर कि ये एक एक करके चलेगा। फंक वन हुआ, फिर फंक टू हुआ, फिर फंक थ्री हुआ। पहले देखा था आपने कितनी जल्दी हुआ था, एकदम हुआ था सब कुछ, ठीक है। अब अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि आ, ये पैरेलली चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं, तो हम एक काम करते हैं, हम इसको आ, जो ये प्रिंट है ना इसको एट the top ले आते हैं, ठीक है, क्योंकि फील, फील लेना बहुत ज़रूरी है, फील लेना रियली वेरी इंपॉर्टेंट है।
और फंक थ्री को भी, ठीक है। तो ये जैसे ही स्टार्ट होंगे तीनों वैसे ये आप देखो यहाँ पर अगर मैंने इसको ये किया तो ये func one, func two, func three एक एक करके स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको कमेंट आउट कर दूँ तो ये तीनों एक साथ पट से तीनों स्टार्ट होंगे। देखो फंक वन टू थ्री एकदम लिख कर आएगा, तो ये देखो वन टू थ्री एकदम लिख कर आया और ये तीनों एक साथ जो है चलना शुरू हो गए, काम पे लग गए, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप AsyncIO डॉट गैदर का इस्तेमाल करके पैरेलली एग्जीक्यूशन करवा सकते हो, ठीक है। तो ये था AsyncIO। अब AsyncIO में और भी बहुत सारे फंक्शंस हैं जो कि आप एक्सप्लोर कर सकते हो डॉक्यूमेंटेशन पे जाकर। एक मिसलेनियस टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है, आप लोग इसको ज़रूर एक्सप्लोर करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.